नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से एक और नई वीडियो के साथ। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं देश भर की मंडियों में प्याज की कीमतों के बारे में। तो किसान भाई, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको जानकारी दे दूं, अगर आप यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे का बटन दबा दें। लेकिन अगर आप फेसबुक पेज पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिएगा, जिससे हमारी हर एक वीडियो आप तक पहुँचती रहेगी और आपको समय पर जानकारी मिलती रहेगी। चलिए किसान भाई, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बात कर लेते हैं राजस्थान के श्री गंगानगर की, पंद्रह सौ बीस से लेकर के दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के बीकानेर की बात करें सोलह सौ रुपये से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के उदयपुर की बात करें उन्नीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। महाराष्ट्र के दिवाला की अगर हम बात करते हैं बारह सौ पचास से लेकर के छब्बीस सौ चौवन रुपये प्रति क्विंटल। बात कर लेते हैं राजस्थान के अजमेर की, सत्ताईस सौ बयालीस से लेकर के उनतीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के मेरठ की बात करें सत्रह सौ से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के प्रतापगढ़ की अगर हम बात करते हैं छः सौ से लेकर के पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के मेरठ की अगर हम बात करते हैं सत्रह सौ से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। हरियाणा के फरीदाबाद की बात करें एक हज़ार नब्बे से लेकर के दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। उत्तराखंड के खातिमा की बात करें सोलह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज की बात करें पंद्रह सौ पंद्रह से लेकर के पंद्रह सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल। महाराष्ट्र के लोनाड की अगर हम बात करते हैं एक हज़ार पचासी से लेकर के पंद्रह सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल जो कीमतें देखने को मिली है। बात कर लेते हैं हरियाणा के पानीपत की, पंद्रह सौ से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तराखंड के रुद्रपुर की बात करें अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के भिनमल की अगर हम बात करें छः सौ से लेकर के सात सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के शाहियापुर की बात करें सात सौ बीस रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के फतेहपुर की बात करें अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के आबू रोड की बात करें आठ सौ से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के जालोर की अगर हम बात करते हैं पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा की बात कर लेते हैं तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। हरियाणा के महम की बात करें चौदह सौ से लेकर के दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। उड़ीसा के देवगढ़ की अगर हम बात करें किसान भाई तो अट्ठाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल जो कीमतें निकल कर सामने आ रही हैं। उत्तर प्रदेश के गोला गोकर्णनाथ की बात करें अट्ठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल कीमत देखने को मिली। उत्तर प्रदेश के मिलक की बात करें दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल कीमत देखने को मिली। वेस्ट बंगाल के शमशेरगंज कृषक बाजार की बात करें पच्चीस सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल कीमतें जो है निकल कर सामने आई हैं। राजस्थान के चूरू की अगर हम बात करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल कीमतें निकल कर सामने आई हैं। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा जसोर की बात करें बाईस सौ रुपये से प्रति क्विंटल जो कीमतें देखने को मिली है। हरियाणा के बरनाला बरवाड़ा की बात कर लेते हैं तो दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। उत्तर प्रदेश के उजाने की बात करें अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। उत्तराखंड के जसपुर की बात करें तो तेईस सौ रुपये प्रति क्विंटल कीमत देखने को मिली। वेस्ट बंगाल के धूपगुड़ी पेंसिल मार्केट यार्ड की अगर हम बात करते हैं चौंतीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमतें देखने को मिली है। बात करते हैं हरियाणा के छछरौली की तो चौदह सौ रुपये से लेकर के तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत जो है किसान भाई देखने को मिली है।
बात कर लेते हैं हरियाणा के कौसली से बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। हिमाचल प्रदेश के पालमपुर की बात करें छब्बीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। उत्तर प्रदेश के उन्नाव की बात करें पंद्रह सौ बयासी रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। हरियाणा के शाहजादपुर की बात करें पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से जो है प्याज बिक चुका है। हिमाचल प्रदेश के भुंटार की बात करें तो तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल की कीमत देखने को मिली। राजस्थान के रतनगढ़ की अगर हम बात करते हैं सत्रह सौ रुपये से लेकर के अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमतें देखने को मिली हैं। उत्तर प्रदेश के बिलसी की बात करें तो पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल की कीमतें जो किसान भाई इसको देखने को मिली है। महाराष्ट्र के कोल्हापुर की बात करें, अब हम बात करें लाल प्याज की कीमतों के बारे में। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में साढ़े बारह सौ से लेकर तेरह सौ रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के जोधपुर की अगर हम बात करते हैं तो छः सौ से लेकर दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल। राजस्थान के कोटा की बात करें पाँच सौ से लेकर बारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। महाराष्ट्र के सताना की बात करें ग्यारह सत्तर से लेकर के पंद्रह सौ रुपये प्रति क्विंटल। महाराष्ट्र के नंदगांव की बात करें एक हज़ार इक्यानवे से लेकर के तेरह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के नाजिबाबाद की बात करें सत्रह सौ पचास से लेकर अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के मथुरा की बात कर लेते हैं पच्चीस सौ रुपये प्रति क्विंटल। हरियाणा के नारायणगढ़ की बात कर लेते हैं अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। उत्तर प्रदेश के कोसी कला की बात करें तो अठारह सौ रुपये प्रति क्विंटल। वेस्ट बंगाल के बागड़ा कृषि बाजार की बात करें तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल जो कीमत है किसान भाई देखने को मिली है। तो किसान भाई ये देश भर की मंडी में प्याज की कीमतें मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मैं कामना करता हूँ कि आपका आज का दिन शुभ हो और वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।